पायल की सास बहुत चालाक और तेज थी। कोई भी काम वो झट से कर देती थी और पता ही नहीं ऐसा क्या था सास में कि जो कोई भी उसकी बात सुनता था तो टाल नहीं पाता था।
पायल, ओ पायल, बहू पायल, जरा मेरे साथ मौसी के घर चलो, आज उनके घर हमारा खाना है।
पर माँ जी, मैं तो नहीं आ सकती हूँ। मुझे तो मेरी माँ ने आज घर बुलाया है तो मैं तो मायके जा रही हूँ माँ जी।
नहीं बहू, तुम्हें तो मेरे साथ चलना ही पड़ेगा।
फिर सास जादू से बहू को अपने वश में करके अपनी बात मनवा लेती है।
अब चल रही हो या नहीं?
हाँ माँ जी, चलिए, मैं तैयार हूँ आपके साथ चलने के लिए। बहू ना बोलना चाहते हुए भी ना नहीं बोली। वहाँ से वापस आकर, माँ जी, अब मुझसे कुछ काम नहीं होगा, मैं बहुत थक गई हूँ और मुझे मेरी तबीयत भी अच्छी नहीं लग रही है।
कोई बात नहीं बहू, तुम आराम करो, शाम को जब तुम्हारे ससुर और पति घर आएँगे तब तक मैं सब कर लूँगी।
माँ जी, वो तो एक घंटे में आते होंगे, आप इतना जल्दी सब कैसे करेंगी?
बहू, उसकी चिंता तुम मत करो, मैं सब कर दूँगी, तुम जाओ आराम करो, जाओ।
ठीक है माँ जी।
जाओ बहू, आराम करो, जाओ।
बहू के जाते ही सास तो चुटकियों में घर की साफ़ सफ़ाई कर देती है और खाना भी बना देती है और फिर वो भी अपने कमरे में जाकर सो जाती है। कुछ देर बाद जब पति और ससुर घर आते हैं तब,
माँ, पायल कहाँ है? कहाँ हैं आप दोनों? अरे दोनों ही नहीं दिख रही। अरे क्या कर रही थी आप दोनों? अरे बेटा, आज हम दोनों थक गए थे तो इसलिए आराम कर रहे थे।
इसलिए आज हम खाना भी नहीं बना पाए।
बहू, मैंने तो बना दिया खाना, मुझे इतनी भी थकान नहीं थी।
हाँ, और घर भी तो कितना साफ़ सुथरा लग रहा है।
हाँ बहू, घर में किसी को तो काम करना ही पड़ेगा। अब सब तुम्हारी तरह आराम करेंगे तो कैसे चलेगा?
हाँ हाँ माँ जी, सब में आपके जैसी ताकत भी तो नहीं है। सास को इस बात का बहुत गुस्सा आता है कि बहू ने उसे सबके सामने उल्टा जवाब दिया। सास तो गुस्सा होकर वहाँ से चली जाती है। कमरे में बैठी बैठी सास गुस्से में कभी गमले को उठाती, कभी नीचे करती। इतने में बहू वहाँ आ जाती है।
अरे तुम यहाँ क्यों आई हो?
माँ जी, गमला कैसे टूट गया?
तुम्हें उससे क्या? क्यों टूटा, कैसे टूटा, तुम क्यों आई हो वो बोलो।
माँ जी, आपसे मिलने आपके भाई आए हैं।
ठीक है, तुम चलो, मैं आती हूँ। बहू के जाते ही सास गमला तुरंत ठीक कर देती है, फिर वहां से चली जाती है।
अरे दीदी, बड़ी देर लगा दी कमरे से बाहर आने में, क्या कर रही थी?
लल्लन कैसा है तू? बड़े दिन बाद आया है घर।
हाँ दीदी, यही शहर में कुछ दिन का काम था तो सोचा अपनी प्यारी दीदी से भी मिल लूं।
अच्छा किया लल्लन जो यहाँ आ गया, अब कुछ दिन यहीं रहकर जाना, ठीक है?
कहाँ दीदी, काम से आया हूँ, कल दोपहर को ही वापस जाना है।
ठीक है ठीक है लल्लन, काम भी जरूरी है।
दीदी बड़ी तेज भूख लगी है, कुछ खाने का मिल जाता तो बढ़िया रहता।
हाँ हाँ, अभी लाती हूँ खाना। माँ जी पर खाना तो खत्म हो गया है, फिर से खाना बनाना पड़ेगा ना। बहू तुम अपने कमरे में जाकर सो जाओ, खाना किचन में संभाल कर मैंने रखा है, मैं अपने लल्लन को खाना खिला दूंगी, तुम जाओ आराम करो जाओ। पर माँ जी।
बहू कहाँ, बहू कहाँ ना तुमसे जाने को, तो जाओ, मैं भी किचन में जाकर लल्लन के लिए खाना लाती हूँ।
इतना कहकर सास वहां से चली जाती है और बहू भी सास के पीछे पीछे किचन में जाती है।
खाना तो है नहीं, पर कोई बात नहीं, मैं अपने लल्लन के लिए अब भी जादू से खाना बना लेती हूँ।
जैसे ही सास खाना लाती है, बहू सब देख लेती है, पर वो बिना कुछ कहे वहां से चली जाती है। अगले दिन जब सास कमरे में आती है तब,
अरे बहू तुम बड़ी सवेरे सवेरे उठ गई।
हाँ माँ जी, पता है कल रात को मैंने सपना देखा कि मुझे जादू करना आता है।
क्या? बहुत जादू जैसी कोई चीज नहीं होती है, ये सब फालतू की बातें छोड़ो और जाओ किचन में खाना वाना बनाओ, जाओ।
ठीक है माँ जी। माँ जी के पास जादू होते हुए भी वो अपने जादू के बारे में नहीं बताती हैं। वो चाहे तो जादू से सारे घर का काम चुटकियों में कर सकती हैं, लेकिन फिर भी वो सारा काम मुझसे ही करवाती हैं। आज तो मैं कोई काम नहीं करूंगी। जब इनके और ससुर के जाने का टाइम होगा तब माँ जी अपने आप जादू से खाना बना देंगी। मैं कब तक इस घर में सबकी नौकरानी बनके काम करती रहूं? थोड़ा बहुत तो माँ जी के जादू का फायदा मैं भी उठा सकती हूँ।
रोहन की माँ, हमारे ऑफिस जाने का समय हो गया है, खाना बना दिया क्या? हाँ बहू बना तो रही है खाना, अभी लाती होगी। माँ मुझे तो तुम्हारे हाथ का ही खाना पसंद है, एक अलग ही स्वाद है उसमें।
माँ जी मेरे तो सर में बहुत दर्द हो रहा था, तो मुझसे तो खाना ही नहीं बना। अगर कुछ आप कर सकती हैं तो बना दीजिए, मैं जाती हूँ कमरे में। ठीक है माँ जी। ये कहकर बहू वहां से चली जाती है। सास भी जादू से खाना लाकर अपने पति और बेटे को खिला देती है। फिर दिन में सास बहू को बुलाती है।
बहू, ओ बहू, यहाँ आओ।
क्या कर रही हो तब से बहू?
माँ जी आपसे कहा तो था, सर में दर्द है तो आराम कर रही थी।
ज़्यादा दर्द है तो दवाई खा लो, बहू यूँ आराम करते करते भी कब तक चलेगा?
माँ जी दवाइयाँ तो मैं खा लूँगी, लेकिन माँ जी अब मैं अकेले सारे घर का काम नहीं करूँगी।
बहू खाना बनाना है और थोड़ी सफ़ाई भी करनी है, बस यही काम तुम करती हो, बाकी काम के लिए तो नौकर हैं, तो इतना तो काम तुम कर ही सकती हो, कब तक आराम करोगी?
माँ जी आपके होते हुए मुझे काम करने की क्या ज़रूरत है?
हैं? मेरे होते हुए तू काम नहीं करेगी? कहना क्या चाहती है तू?
माँ जी जब आपको जादू आता है तो मुझे मेहनत करने की क्या ज़रूरत है? आप तो कोई भी काम चुटकियों में कर सकती हैं, है ना माँ जी?
क्या जादू? कौन सा जादू?
बहू फिर सास को सारी बात बताती है।
बहू जब तुझे पता है मुझे जादू आता है तो तुझे मुझसे इतनी बहस करनी ही नहीं चाहिए थी। मैं अभी अपने जादू से तुझे सब भुला देती हूँ और आज के बाद किसी भी काम में तेरी जरा सी भी मदद नहीं करूँगी। रुक जा तू।
फिर सास बहू की यादें मिटा देती है और बहू से घर का काम करवाती है और बहू को कभी पता नहीं चलता कि उनके घर में एक जादुई सास है।